नमस्कार दोस्तों आज किस वीडियो में बात करने वाले हैं हम इफको के प्रॉडक्ट अठारा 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 के उपर अला कि बहुत सारे आपने देखा होगा कि यह उनिस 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 बजार मिलता है 2020 मिलता है और अठारा अठारा काफी पहले से चल रहा था कुछ समय नहीं मिलता बाजार में कहीं के बे अविले रहता है तो इसमें कोई जाता जो है ऑच नीच नहीं है दोस्तों इतने कोई फ़रक नहीं है, इसमें समांतर 1% का फ़रक है तो रिजलट ही है, ये बी जो है 2019 के ही मुखावले काफी अच्छे उंदर रिजर्ट देता है आपको फसलों में इसको सभी प्रकार की फसलों में यूज़ किया जाता है एक तरह से आपका जो है मैक्रो न्यूटियंट है इसमें नाइट्रोजन, फॉस्फोरस और प्वटास जो है उब एक समाने मातला में आपको देखने का मिलती है जो कि फसल और स्प्रेके मादेम से आपको बहुत ही इंस्टेंट रिजर्ट देखने को मिलते हैं इसको अप सभी प्रकार की फसल में इस्तेमाल कर सकते हैं गेम हो गया टमाडर हो गया लॉकी, खीरा, तोरी, करेला, बैंगन, सिमला मेर्च, बिंडी हर तरह की फसल में इसको इसको इस दालते हो, वर्मी कंपोज दालते हो, तो उनके रिजर्ट्स जो है काफी लंबे समय तक रहते हैं पर उनको मिटी में जमीन के अंदर डालना पड़ता है तो उनके असर जो है पांस से छे मीने साल तक जो है जमीन में रहता है पर फसलों को धीरे-धीरे मिलता रहता है और फ पसल जो हरी भरी अच्छे तरीके से जो लहरा आएगी अच्छे से उसमें जो है बड़ोतरी होगी उसकी कोशी काइम बनेगी जल्दी जल्दी उसमें पत्यों में हरा पन आएगा पत्यों में फैलाउट अच्छी होगी उपर को नई प्रांचिस निकलेंगी नए तने flowering भी अच्छी होगी और flowering से floating भी अच्छी होगी जब आपकी भारी मात्रम जो है flowering आना सूरू होती है उस stage में आप इसका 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 हिस्तेमाल कर सकते हो जिससे की जितने भी आपकी फूल आयो होते हैं, वो फल में तबदील होंगे, वो गिरेंगे नहीं, उसमें आलहकी और भी nutrients की जरूरत रहती है, जैसे कि आपका calcium की जरूरत पढ़ती है, बोरोन की जरूरत पढ़ती है, वो भी आप side by side इसके साथ देंगे तो आपकी फसल में जो है, आपको better से better result देखने को मिलेंगे, अच्छी production देखने को मिलेगी, अच्छी जो है, फसल देखने को मिलेगी, size में, चमक में तो उसके लिए जो है, आपका ठारा ठारा रहता है, बहुत सारी जगाओं पर 19-19 नहीं मिलता है, तो उसके विकल पे अठारा अठारा ले सकते हो, प्राइस जादा नहीं है, इसका एक किलो की आसपास की बात की जाए, तो लगवग सौ और पे में आ जाता है आपका बानुए, यह 90 रुपए की आसपास बढ़ता रहता है, आपका हर बरस जो है, वो प्राइस इसके बढ़ते रहते हैं, दिर दिर आपको डेर सो में मिलेगा, 200 में आगे बढ़ेगा यह बढ़ेगा प्राइस क्योंकि ऐसा होता ही होता है, हम पहले सी यूज कर रहे हैं, तो काफी ज़्यादा रेट जो है, अब हाई हो चुके तो बात कर लेते हैं दोस्तों, डोज की डोज भी इसका थोड़ा जाबा रहता है आपका एक लिटर पानी में जो आप इसको तीन ग्राम के आसपास आपको लेना ही लेना रहता है आप इसको अगर ड्रिप में लेते हो, ड्रिंचिंग में लेते हो तो उसमें थोड़ा डोज और बढ़ जाता है आपका लगवग जो है, चार से पान्च ग्राम आप पर लिटर पानी के इसापस इसको ले सकते हो और उपर से दोस्तों ये इफको के प्रोड़क्ट है इफको के प्रोड़क्ट वैसे भी दमदार रहते हैं काफी अच्छे जो इनके प्रोड़क्ट रहते हैं और रिजल्ट भी जो है, वो अच्छे दमदार देते हैं और इसका जो है छिड़काव आप अगर करते हो तो continuity में 8 से 12 दिनों के बीच में आप इसका regularly spray कर सकते हो हला कि जब तक आपकी फसल में जो है flowering आ रही है, fruiting बन रही है और उस वक्त तर इसका spray कर सकते हो उसके बाद आपको हला की और भी मिलेंगे तो उसके लिए size के लिए हलाकि इसको भी इसको भी इस्तिमाल किया जा सकता है पर उस वक्त जो है पॉर्दे को ज़्यादा जरूर पोटास की रहती है ज़्यादा जरूर जो phosphorous रगया थे है उस वक्त nitrogen की इतनी जरूरत नहीं रहती है तो आप इसके बजाए यहादा इसके साथ साथ mix करके जो है 0.5, 34 यह 0.0, 50 या और भी बाजार में बहुत सारी golden seal और भी N.P.K.S मिलते हैं उनका इस्तिमाल कर सकते हो इसके साथ साथ और साथी साथ दोस्तों इसका इस्तिमाल जो आप नर्सरी में भी खा सकते हो, नर्सरी में इतने कोई side effect देखने को नहीं विलता है, अगर आपकी नर्सरी में थोड़ा बहुत पीला पन है, अगर वो अच्छे से grow नहीं कर रही है, तो उसमें भी जो है, आप थोड़ा सा, उसमें dose थोड़ा कम रहता है, दोस्तों, नर की भर कैल्सिम डालिए और थोड़ा सा, अठारा अठारा डाल दीजिए, लगवगे उसमें आपका पांच लिटर पानी में जो है, पांच ग्राम के, पांच ए छे ग्राम के आसपास ही डलेगा, पर लिटर पानी में एक ग्राम डालिए, जादर ना डालिए, क्योंकि जाला डोज हो जाएगा, तो पत्तियां उसकी बिल्कुल बारिक रहती हैं अभी नर्सीज में, तो उसको थोड़ा जड़ने का खतरा रहता है, तो उसके लिए कम डोज डालिए और अच्छे रिज़ाट आपको मिलेंगे, तो इसी के साथ दोस्तों, अगर कोई साहबा आल्या सु जाल मिलते हैं और बिने अब डेर्स के साथ